जब मन किया तो बात होनी चाहिए, जब चाहे विजिट होने चाहिए। इन सब विषयों पर हमें प्रोटोकॉल के बंधन में नहीं रहना चाहिए। और यह निकटता प्रधानमंत्री शेख हसीना जी के साथ मेरे संपर्क में साफ साफ दिखाई देती है। अनेक मुलाकातों के अलावा यह हमारी चौथी video conference है और निकट भविष्य में एक और video conference भी होने वाली है। इन video conference की, की सबसे बड़ी बात है कि हम दोनों देशों के सहयोग के प्रोजेक्ट्स का शुभारंभ या उद्घाटन किसी वीआईपी विजिट के मोहताज नहीं है। एक्सेलेंसी, जब भी हम कनेक्टिविटी की बात करते हैं तो मुझे हमेशा आपके 1965 के पहले की कनेक्टिविटी बहाल करने के विजन का ख्याल आता है। और मेरे लिए बहुत प्रसन्नता का विषय है कि हम पिछले कुछ वर्षों में लगातार इस दिशा में एक के बाद एक कदम उठा रहे हैं। आज हमने अपनी पावर कनेक्टिविटी बढ़ाई है और रेलवे कनेक्टिविटी को और अधिक गहन करने के लिए दो प्रोजेक्ट शुरू किए हैं। 2015 में जब मैं Bangladesh आया था तब हमने Bangladesh को 500 मेगावाट की अतिरिक्त बिजली आपूर्ति करने का निर्णय लिया था और इसके लिए पश्चिम बंगाल से Bangladesh का ट्रांसमिशन लिंक काम में लिया जा रहा है। इस काम को पूरा करने में सहयोग के लिए मैं मुख्यमंत्री सुश्री ममता बनर्जी का भी अभिनंदन करता हूं। इस प्रोजेक्ट को पूरा होने से अब 1.16 गीगावाट बिजली भारत से Bangladesh को सप्लाई की जा रही है। मैं समझता हूं कि मेगावाट से गीगावाट का यह क्वांटम जंप हमारे संबंधों के सोनाली अध्याय का प्रतीक है। रेलवे के क्षेत्र में भी हमारी कनेक्टिविटी लगातार बढ़ रही है। इसमें Bangladesh की आंतरिक कनेक्टिविटी और भारत के साथ कनेक्टिविटी हमारे सहयोग के प्रमुख पहलू हैं। अखौड़ा अगरतला की रेल कनेक्टिविटी का काम पूरा होने पर हमारी क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी में एक और कड़ी जुड़ जाएगी। इस प्रोजेक्ट में सहयोग के लिए मैं मुख्यमंत्री श्री बिप्लब कुमार देब का भी अभिनंदन करता हूं। प्रधानमंत्री शेख हसीना जी ने Bangladesh के विकास के लिए महत्वाकांक्षी लक्ष्य तय किए हैं। 2021 तक मिडल इनकम कंट्री बनाना और 2041 तक, 2014 तक डेवलप कंट्री बनाने के उनके विजन को साकार करने में सहयोग करना हमारे लिए गर्व का विषय है। मुझे पूरा विश्वास है कि जैसे जैसे हम अपने संबंध बढ़ाएंगे और लोगों के बीच रिश्ते मजबूत करेंगे, वैसे वैसे हम विकास और समृद्धि के नए आसमान भी छुएंगे। इस काम में सहयोग के लिए और आज के इस कार्यक्रम में उपस्थिति के लिए मैं प्रधानमंत्री शेख हसीना जी का और पश्चिम बंगाल तथा त्रिपुरा के मुख्यमंत्रियों का हृदयपूर्वक आभार प्रकट करता हूं। आज थेके आमरा आरो काछे एलाम, আমাদের সম্পর্ক আরো গভীর হলো। धन्यवाद।